Hello friends, welcome to Studyguru Pathshala. मैं हूं अभिलाष और आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे कि इंपॉर्टेंट essay को। आइए essay होगा women empowerment पर। ठीक है, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो सकता है आप सभी के लिए, स्पेशली ECGC PO के लिए, और इसको आप अदर बैंकिंग एग्जाम्स के लिए भी तैयार कर सकते हो और काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये आप सभी के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए तो, राइट। तो इसको आप जरूर देख लीजिएगा, ज़रूर अच्छे से तैयार कर लेना। साथ ही साथ इसकी कंप्लीट प्लेलिस्ट को देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप सारे एक्सपेक्टेड टॉपिक्स को कवर कर सकते हो, राइट। और इसके साथ ही साथ फ्रेंड्स आप इन बुक्स को ले सकते हो जो आपको प्रेसिक्स और essay writing दोनों के लिए मिल जाएगी। यहाँ पर आपको 100+ essay के टॉपिक्स मिल जाते हैं जिनको एक बार आप तैयार कर लोगे तो आपके एग्जाम में कोई भी टॉपिक आता है उस पर आप आसानी से लिख पाओगे, आपके पास सफिशिएंट कॉन्टेंट होगा। साथ ही साथ 60+ essay के टॉपिक्स को आप यहाँ पे कवर कर सकते हो, प्रीसिक्स के सेट्स भी प्रिपेयर कर सकते हो जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, राइट। और यहाँ पर विद इन वर्ल्ड लिमिट और लेटेस्ट पैटर्न पर आपको सारे टॉपिक्स मिल जाते हैं और लोएस्ट कॉस्ट में बुक आपको मिल जाएगी। एडिशनल 30% डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में दोस्तों लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके आप डिस्काउंट रेट्स पे इन बुक्स को ले सकते हो और अपनी प्रिपरेशन और बेहतर तरीके से कर सकते हो, राइट फ्रेंड्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स आज की क्लास को, और शुरुआत हम लोग इंट्रोडक्शन से करेंगे। तो कैसे इस टॉपिक को आप एक्सप्लेन करोगे, चलिए देख लेते हैं। देखो, women empowerment refers to the creation of an environment for women where they can make decisions of their own for their personal benefit as well as for the society. ठीक है, यानी women empowerment होता क्या है, आप सिंपल सी डेफिनेशन बता सकते हो। women empowerment का मतलब क्या होता है कि एक ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट करना women के लिए जहां पर वे अपने डिसीजंस खुद ले सके अपने पर्सनल बेनिफिट और सोसाइटी के बेनिफिट के लिए, राइट। तो ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट करना ही इसको ही women empowerment बोलेंगे, right. With regards to current scenario the question arises that are women become really strong. तो इस तरह से आप क्वेश्चंस भी बेसिकली स्टार्टिंग कर सकते हो पूछते हुए कि सच में क्या women स्ट्रांग हुई है। तो इस तरह से मतलब आपका ऐसे जो है और भी बेटर लगने लगेगा, राइट। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप इसको लिखोगे, शुरुआत आप इस तरह से कर सकते हो। उसके बाद देखो, many programs have been implemented by the government such as International Women's Day, Mother's Day etcetera in order to bring awareness about the rights of the women in the society. यानी कि आप ये कह सकते हो कि बहुत सारे प्रोग्राम्स जो है वो इम्प्लीमेंट किए जा रहे हैं गवर्नमेंट द्वारा, चाहे वो इंटरनेशनल वुमेंस डे हो चाहे मदर्स डे हो, ताकि बेसिकली जो women के राइट्स हैं उनको बेसिकली लोगों के अंदर अवेयरनेस फैलाई जा सके उसके रिगार्डिंग। ठीक है, लोगों को अवेयर कराया जा सके कि वुमेंस के क्या क्या राइट्स हैं सोसाइटी में, राइट। तो इस तरह से यहाँ पर आप शुरुआत कर सकते हो, इन सभी पॉइंट्स को एक्सप्लेन कर सकते हो बहुत ही डिसेंट तरीके से, राइट फ्रेंड्स। तो यहाँ तक I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा। आगे मूव करते हैं हम लोग बॉडी सेक्शन में। इसमें देख लो बॉडी सेक्शन में there is a high level of gender inequality in India where women are ill treated by their family members and outsiders. ठीक है, यानी कि आप ये कह सकते हो कि इंडिया में high level of gender inequality है, जिसकी वजह से women इल ट्रीट होती हैं, उनके साथ बड़ा बुरा बर्ताव होता है बेसिकली फैमिली मेम्बर्स के द्वारा भी और आउटसाइडर्स के द्वारा भी, right. The percentage of literate population in India is around 74%। अब आप ये भी बता सकते हो कि टोटल लिटरेट पॉपुलेशन जो है इंडिया में वो करीब 74% है, इनमें 65% is covered by women, जिसमें 65% जो है वो women है, राइट। तो ये आप बेसिकली बता सकते हो, यहाँ पर डेटा दे सकते हो करंट सिनेरियो के रिगार्डिंग, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पर लिखोगे इसके रिगार्डिंग क्या क्या चीज़ें हैं उनके बारे में बताओगे। इसके बाद देख लो, the real meaning of the women empowerment is to make them well educated and leave them free so that they can be capable of taking their own decision in any field. ठीक है, यानी एक तरह से रियल मीनिंग क्या होगी women empowerment की, वो ये होगी कि उनको वेल एजुकेटेड बनाया जाए और फिर उनको एक तरह से फ्री छोड़ दिया जाए ताकि वे अपने वो खुद अपने कैपेबल बन सकें, अपने खुद डिसीजंस लेने के लायक बन सकें। ठीक है, वो हर फील्ड में अपने अकॉर्डिंग डिसीजंस ले सकें, इस लायक वो बन सकें, राइट। तो इसको ही बेसिकली women empowerment बोला जाएगा। रियल मीनिंग जो है women empowerment की वो यही है, राइट। इसके बाद फ्रेंड्स अब आप यहाँ पर और भी चीज़ें यहाँ पर फैक्ट्स डाल सकते हो, जैसे in modern India women have held high offices including that of president, prime minister, speaker of the Lok Sabha, leader of the opposition, union ministers, chief ministers and governors. ठीक है, यानी अगर मॉडर्न इंडिया की बात करें तो women जो है सभी हाई ऑफिसेस जो है सबको बेसिकली बियर किया हुआ है, चाहे वो प्रेसिडेंट का ऑफिस हो, प्राइम मिनिस्टर हो, स्पीकर ऑफ the Lok Sabha हो, leader of the opposition party हो, यूनियन मिनिस्टर हो, चीफ मिनिस्टर हो या फिर गवर्नर्स हो, सभी जगह women ऑलरेडी हैं। ठीक है, women in India now participate fully in areas such as education, sports, politics, media, art and culture, service sector, science and technology etcetera. ठीक है, यानी आप ये कह सकते हो कि women जो है वो सभी फील्ड्स में, सभी एरियाज़ में पार्टिसिपेट कर रही हैं, चाहे वो education हो, स्पोर्ट्स हो, पॉलिटिक्स हो, मीडिया हो, आर्ट एंड कल्चर हो, सर्विस सेक्टर हो, साइंस एंड टेक्नोलॉजी हो या कोई भी बेसिकली सेक्टर हो, हर फील्ड में women मिलेंगी, right. During the British Raj many reformers such as Ram Mohan Roy, Ishwar Chandra Vidyasagar and Jyotirao Phule fought for the betterment of women. आप ये भी बता सकते हो कि ब्रिटिश राज के दौरान भी कई सारे ऐसे फ्रीडम फाइटर्स थे, बेसिकली सोशल रिफॉर्मर्स थे, जिन्होंने बेसिकली women के राइट्स के लिए लड़ाई लड़ा। ठीक है, जैसे कि राम मोहन रॉय है, ईश्वर चंद्र विद्यासागर है, ज्योतिराव फूले हैं, इन सभी ने women के बेटरमेंट के लिए काफ़ी काम किया। तो यहाँ पर आप इनका भी नाम ले सकते हो, इनका भी जिक्र कर सकते हो, राइट फ्रेंड्स। तो यहाँ पर आप इसको भी ऐसे एक्सप्लेन कर लोगे। इसके बाद फाइनली यहाँ पर आप मूव करोगे कंक्लूजन की तरफ, राइट। तो इसमें आप बता सकते हो जैसे क्राइम्स के रिगार्डिंग, जैसे वुमेंस के अगेंस्ट क्राइम भी बढ़ते जा रहे हैं, तो crime against women such as rape, acid throwing, dowry killings, honour killings and the forced prostitution of young girls has been reported in India. ठीक है, यानी आप कह सकते हो जो क्राइम्स हैं वुमेंस के अगेंस्ट वो भी काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहे हैं, चाहे वो रेप हो, एसिड थ्रोइंग हो, डाउरी किलिंग हो, ऑनर किलिंग हो या फिर फोर्स प्रोस्टिट्यूशन हो, राइट। सभी इंडिया में रिपोर्टेड है। India needs to take some advanced steps to improve the women's position in the society through the proper health, higher education and economic participation. ठीक है, यानी कि इंडिया में बेसिकली हायर स्टेप्स लेने की ज़रूरत है ताकि वुमेन्स की पोजीशन को बेसिकली इंडिया में अपलिफ्ट किया जा सके सोसाइटी में। ठीक है, proper health, higher education, economic participation के द्वारा, राइट। तो लास्ट में आप ये लिख सकते हो, it may be said that women are country's fate, let them be great. ठीक है, तो इस तरह से आप एंड कर सकते हो इस कोटेशन से। और I hope आप लोगों को अच्छे से समझ आ गया होगा इस टॉपिक को आपको कैसे लिखना है, कैसे इस टॉपिक को आप एक्सप्लेन कर सकते हो बहुत ही बेहतरीन तरीके से, बहुत ही अच्छे तरीके से, राइट।
इसी तरह से आप बाकी के सारे टॉपिक्स को तैयार करना। और आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, इस वीडियो को शेयर करिएगा अपने सभी दोस्तों में जो भी डिस्क्रिप्टिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। इसके साथ ही साथ अगर आप चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। आप टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो जहाँ पर आपको सारे इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स मिल जाएंगी और क्लासेस की नोटिफिकेशन मिल जाएगी, राइट। इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और कमेंट सेक्शन में ही पिन कर दूंगा मैं, वहाँ से जाके आप ज्वाइन कर सकते हो, राइट फ्रेंड्स। तो अभी के लिए इतना ही, नेक्स्ट मिलते हैं अगली क्लास में। Thanks for watching.